मंगलवार एक अगस्त को भारतिय चीन सेमा पर सेना की भारी हलचल देखी गई बाहनों की आवजा ही भी भारी रूप से देखी गई किसी भी हालात से निपटने के लिए भारतिय सेना इस इलाके में राशन, मेडिकल एसिस्टेंस और दवाईयां पहुचा रही है लेकिन सेमा पर हालात इतने तनाव पूर आखिर कैसे हो गए और लगातार हालात क्यों बिगड़ती जा रहे हैं दरसल मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो 29 अगस्त को चीन से सटे पूर्वी लद्दाग की इलाके में चीनी सेनेकों ने गुस्त पैट करने का प्रियास किया चीन सेना की तरह इस्थित है लेकिन चीन इस पर अपना दावा करता रहा है 29 अगस्त को भी करीब 200 चीनी सेनेक की इसी इलाके को कब जाने के लिए भारती सीमा में गुस्ने का प्रियास कर रहे थे लेकिन सेना के बयान के मताबिक भारती सेना ने उस दिन चीनी सेनिकों को खदेर दिया और भारती सीमा में नहीं गुसने दिया इसके बाद भारती और चीनी सेना के बीच कमांडर स्थर की बाचीत हुई इस चर्चा में चोटी का मुद्दा मुख्य मुद्दा बना रहा लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो एक बार फिर दोनों देशों के बीच इस चोटी को लेकर कोई भी आम सहमती नहीं बन पाई एक तरफ जहां भारत बाचीत कर मामला सुलजाने का प्रियास कर रहा था वहें चीन अपनी दोरी चाल बाजी से बाज नहीं आ रहा चुसूल सेक्टर में एक बार फिर चीन ने 31 अगस्त की रात गुसपैट की कोशिश की वहीं इस पूरे मामले में चीन के विदेश मंत्राले ने अपनी सेना द्वरा की कर्दूत को स्विकारने से साफ साफ इंकार कर दिया इसके बाद सही सीमा पर तनाव घटने का नाम नहीं ले रहा दोनों दिशों की तरफ से सीमा पर सेना की भारी मात्रा में तैनाती की जा रही है पैंगॉंग लेक से लेकर इस पैंगुर तक भारतीय सेना मजबूत इस्थिदी में है दोनों दीशों के सैनिक फॉर्वर्ड लोकेशन पर तैनाथ हैं और भारी हतियारों से लेस भी हैं सुमवार और मंगलवार को रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग, एनसे अजीद डोभाल, सीडियर जनरल बेपिन रावत और तीनों सेनाओं के चीफ के साथ साथ ब्लोक में कई दोर की मेटिंग भी चीन और भारत के बीच इस जेल को लेकर पिछले तीन साल में चार भार जड़प हो चुकी है इस साल पांच मई को दोनों सेनाएं हमने सामने आ गए थी लेकिन पंदरा जून को हिंसक जड़प में दोनों सेनाओं को भारी चोटे आए थी एक तरफ भारत ने जहां 20 जवान खो दिये थे वहीं मीडिया रिपोर्ट को मताबिक चीन ने करीब 40 सैनिकों को गवा दिया था इस पूरे मसले पर क्या है आपके राए और क्या आपको लगता है कि ये मसला चल सुलच जाएगा ये बाचीत से सुलच जाएगा या फिर ये विवाद एक बड़ी जंग में तब्दीर होगा ये अपनी राए कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और देश दुनिया के अन्य बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें तरकाश और बेल आइकन तबाना ना भूलें